गुडिवनिंग एव्रीवन तोड़े आई ब्रोट यू वीडियो यह वीडियो अब मैं इसका एक सीरीज टाइप से करूँगा तो यहां पर मैं इंटेलिजेंस एजनसी जो इंडिया में उनकी बात करने जा रहा हूं उनके बारे में थोड़ा-थोड़ा ब्रीफली डिसकस क करूँगा क्योंकि इंटेवियू में हमेसा यह पूछेंगे आई बी के बारे में और अदर इंटेलिजेंस एजनसी जो भी इंडिया में operating करती हैं उनके बारे में तो यह आपको पता भी होना चाहिए मैंने बहुत हों का देखा है कि बहुत हों लोग पता ही नहीं होता कि क थोड़ा आपको overview दूँगा ताकि जब आप interview में देने जाएं तो आप उसके बारे में कुछ-कुछ बता पाएं क्योंकि एक secret agencies हैं तो इसके बारे में open source में बहुत कुछ नहीं है available बट जितना भी available है मैं उसके बारे में थोड़ा थोड़ा आपको बताते चलूँगा और आप उसके बारे में जानके आप वहाँ पर अपने interview में अच्छे से बोल सकते हैं तो let's start सबसे पहले intelligence agency इंडिया में कितनी हैं तो intelligence agency इंडिया में बहुत डबलू दैन एक आती है national technical research organization प्लीज करेक्ट इसमें spelling करेक्ट के लिए न national है वो nation नहीं है नेशनल टेक्निकल research organization इस एन एंटी आरो उसके बाद एक आता है डिरेक्टरेट ओफ रेविन्यों intelligence डेट इस डी राई उसके बाद हम defense में भी intelligence होती है तो उसके बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसमें हर forces की individual intelligence agency होती है और साथ साथ में एक umbrella भी आता है तो अगर individual की बात करें तो army की military intelligence होती है air force की air force intelligence navy की navy intelligence और एक डी आई करके डिरेक्टरेट ओफ intelligence होता है वो एक umbrella है उसके अंडर यह तीनों agency आती है एक यहां पर हम इसको हम grid कहेंगे इसको हम एक agency नहीं कहेंगे बट इस ऑल्सो एक agency की तरह ही है तो इसको हम national intelligence grid जिसको net grid होता है तो यह सब agency जो है वो बहुत important है इसके साथ साथ बहुत सारी और भी agency होती है जैसे की air intelligence unit भी होती है ठीक है उसके economical intelligence unit भी होगी तो आपको उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देना है आपको सिर्फ यह बड़ी बड़ी जो है organization है इनके बारे में जाना है इनके बारे में पता करके इनके बारे में अच्छे से पढ़ के जाना है interview के लिए तो अब मैं IB के बारे में today I am going to speak on IB बी और IB के बारे में आप लोगों को सब कुछ बताऊंगा जितना भी मुझे पता है और जितना भी open source में available है वह आपको बता पाएंगे आप इनको पढ़ो जानो और जाके अच्छे से interview दो तो let's move to the another slide okay तो intelligence bureau तो अगर intelligence bureau की बात करें तो आपको यहाँ पर एक symbol भी दिखरा हुआ यह insignia है intelligence bureau का आप इसके बारे में भी पढ़ें बहुत important है क्या पता आपसे पूछ लिया जाए तो अगर आप इसके बारे में पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा मैंने अपने group में इसके बारे में पूरी information दे रखी है कि insignia क्या denote करता है कैसे denote करता है तो आप हमारे telegram चैनल पे जाके देख सकते हैं कि इसके बारे में क्या है नाव intelligence bureau अभी के present situation में है वो internal security के बारे में देखता है जो भी internal जो भी इंडिया का है एरिया उसमें यह intelligence gathering की काम करते हैं लेकिन अगर हम स्ट्री में जाएं तो यह जब फॉर्म हुई थी तो यह फॉर्म हुई थी 1987 में 1985 की बात है वहाँ पर जब बेटिश रूल करते थे इंडिया में तो उसमें एक major जर्नल हुआ करते थी जिनका नाम चार्ल्स मेकोगर था वह appointed हुए थे quartermaster general of British Indian Army में सिमला में और उन्हें एक responsibility दी गई थी कि वह intelligence activity का एक responsible ली तरीके से पता करें कि इंडिया में जो freedom moment चल रहा था वहाँ पर intelligence gathering करें कि वह क्या चल रहा है वहाँ पर क्या हो रहा है तो उसको लिए उन्होंने एक organization form की और वह 1987 में formed हुई उसके बाद वह धीरे धीरे 1921 में आते आते उसका नाम चेंज कर दिया गया और उसको कहने लग गए Indian political intelligence क्योंकि जब freedom movement चल रहा था तो mostly जो intelligence gathering थी वह हम इंडिया का independence हो गया after 1947 तो इसको नाम चेंज करके intelligence bureau कर दिया गया और इसको under ministry of home affair कर दिया गया 1947 से लेकर 1968 तक यह इंडिया की internal as well as external agency हुआ करती थी यह दोनों चीज़े देखता थी देखा करती थी लेकिन after the war of इंडो चाइना that is 1962 उसके बाद एक committee बनाए गई और उन्होंने decide कि हमें एक अलग से agency बनानी की जरुवत है जो external देखेगी और intelligence bureau internal देखेगी और उसके बाद हुआ गठन रो का that is R.A.N.W. का research and analyzing जो कि अब external देखती है और internal जो होता है agency वो intelligence bureau देखती है अगर हम इसके headquarter की बात करें तो इसको headquarter new Delhi इंडिया में है और अगर हम इसके motto की बात करें that is also important you should always know that जिस भी organization में आप जा रहे हैं उसका motto क्या है और इसका motto बहुत ही बहतरीन है जो है कि always alert जो इनके director है आई बी के वोक उनका नाम आपको पता होना चाहिए जब भी आप exam में जा रहे हैं आप interview देंगे तो आपसे पूछा जा सकता है कि आई बी के head कौन है तो you have to tell that आई बी के head अर्विंद कुमार हैं और यह आपको अच्छे से पता होना चाहिए अब यहाँ आई बी के काम के बारे में बहुत रहता है लोगों को कि वो क्या करती है आई बी तो आई बी का काम है intelligence gathering within India और also counter intelligence का जो काम होता है वो यहाँ पर counter terrorism यह सब भी task दिये जाते हैं अब counter intelligence और intelligence का मतलब क्या होता है अगर हम intelligence की बात करें तो कोई भी information ही एक intelligence नहीं होती है वो एक information होती है data होता है उसके अंदर जो हमारे काम की चीज होती है अगर हम उसको निकाल पाएंगे short analysis करके तो वो जो चीज information बचेगी उस को हम intelligence कहते हैं और counter intelligence क्या होता है counter intelligence मतलब यह होता है कि कोई भी adversary country है या कोई भी एक group है जो हमारी country के खिलाफ information gathering करने की कोशिस कर रहा है to stop those adversary is called counter counter intelligence ठीक है अब counter terrorism terrorism को counter करने के लिए जो भी task दिये गए है वो आई भी के होते है आई भी साथ साथ में क्या करती है border areas में जैस कि नेपाल है चाइना है बंगलादेश है मैनमार है यहां पर भी deployed है आई बी के agents and they also gather the information regarding यहां पर जो भी border पर पूरस border है smuggling हो रही है threats हो रहे है क्या क्या आप threats है तो उनके बारे में intelligence gathering करती है और यह यहां पर separatist violent political movements हैं जैसे कि अगर आप देखेंगे तो खलिस्थान क देखी जाए तो वहां पर वहां पर भी IB का एक बहुत important role होता है साथ साथ में IB की VIP security unit होती है जो की safety देखती है VIP की जैसे की वहां पर जो भी VIP हैं जैसे कि हम अगर prime minister की बात करें तो उनके उपर क्या threats हैं कहां कहां से threats हैं अगर threats हैं तो कैसे हो सकता है इन सब के बारे में information gather करना और उनकी security देखने का काम IB की VIP security unit का काम होता है हर स्टेट में intelligence ब्यूरो का एक छोटा सा headquarter होता है सब headquarter कह सकते हैं उसको हम open source से पता कर पाया है जो भी wikipedia में देखा पाया है तो उसमें यह लिखा हो गया है और यह किया गया था कि IB ने counter intelligence program एक बनाया था और किया था जिससे CIA को हमारे पोखर nuclear test जब हुआ था उसके बारे में पता नहीं चल पाया था तो CIA क्या कर रही थी CIA information gather करने की कोशिस कर रही थी कि क्या इंडिया एक nuclear test करने जा रहा है लेकिन वहाँ पर IB ने बहुत successfully operation plan किया और counter intelligence की तरीके से उन्हें prevent कर पाया कि उन्हें हमारी information नहीं मिल पाई that is how we are able to test our nuclear in poker and two उसके बाद एक report भी आई बी ने 2008 में बहुत सारे terror modules को intelligence gathering के द्वारा उनको burst कर दिया गया वहाँ पर नहीं हो पाए और IB ने एक बहुत बड़ा role play किया है जो northern eastern state of India हैं वहाँ पर peace लाने के लिए वहाँ पर insurgent groups को समझाने के लिए वहाँ गुसने के लिए penetrate करने के लिए और फिर उसको destabilize करके इंडिया में peace लाने के लिए जो काम किया गया है इंसर्जेंट groups को बिलकुल तोड़ देने के लिए disintegrate करने के लिए और फिर इंडिया को protect करने के लिए जो आई भी ने बहुत अच्छे से काम किया है वह भी एक operation में माना जाता है hopefully आपको आई भी के बारे में जितना पता होना चाहिए वह पता चल चुका होगा मैं नेक्स्ट वीडियो आरे एंड डव्लू रिसर्च अन एनलैसिस विंग के बारे में लाऊंगा उसके बाद I am going to speak about NTRO और उसके बाद हम DRI के बारे में military intelligence के बारे में बात करेंगे और लास्ट में हम net grade के बारे में बात करके यह सीरीज को खत्म कर देंगे होफुली सबको समझ आए सबको अच्छा लगे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारे मौक इंटर्व्यू देने हैं बहुत ही minimum प्राइस पे प्रोग्राम चल रहा है तो यू कैन जॉइन आवर टे इंटर्व्यू आपको मिलेगा इससे की साथ हम अपनी वीडियो को खतम करते हैं थैंक यू बाइबाइ